omshanti. आप सबको स्वागत है। आज हम पहुँच गए हैं 11 दिसंबर की श्रीवदान में। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम परख करके निर्णय कर पाएँ हर चीज़ में। तो परखने की शक्ति बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि क्लियर बुद्धि बुद्धि तब क्लियर होती है जब हमारे अंदर ईर्ष्या के संकल्प ना हो या किसी से बदला लेने की हमारे अंदर भावनाएँ ना हो, क्योंकि हम किसी की बदला लेने की भावना जब करते हैं क्रिएट या ईर्ष्या तो उस व्यक्ति के चित्र बनता है और उसके साथ में हम फिर डायलॉग्स बोलना शुरू कर देते हैं अपने मन में, ऐसे कर दूँगा, वैसे कर दूँगा। तो इसका मतलब बुद्धि हमारी क्लियर नहीं है। तो क्लियर बुद्धि द्वारा हर बात को परख कर यथार्थ निर्णय करने वाले सफलता मूर्त भवा। तो एक्चुअल बात क्या है, क्लियर बात क्या है, वो तभी पता चलती है जब क्लियर बुद्धि होती है। जितनी बुद्धि क्लियर है उतनी परखने की शक्ति प्राप्त होती है। जितनी बुद्धि क्लियर है उतनी परखने की शक्ति प्राप्त होती है, उतनी हमारे अंदर क्लैरिटी होती है, हमें चीज़ें जैसी हैं वैसे दिखनी शुरू होती हैं, ना कि जैसी हम देखना चाहें। ज़्यादा बातें सोचने के बजाय एक बाप की याद में रहो, है ना, कहीं ऐसा ना हो, ऐसा तो नहीं हो जाएगा, ऐसा तो नहीं कर देंगे, ऐसा तो नहीं बोल देंगे, ये सोचने के बजाय बाप की याद में रहो तो उससे क्या होगा, हमारी बुद्धि और क्लियर होती जाएगी। एक बाप दूसरा ना कोई, इसलिए कहा जाता है बाप से क्लियर रहो तो हर बात को सहज ही परख कर यथार्थ निर्णय कर सकेंगे। बाप से क्लियर रहो, है ना, उनके साथ में जो अपनी भावना आ रही है उनको कह दो कि बाबा मेरे अंदर ये भावना आ रही है, ये मेरे संकल्प चल रहे हैं, आप मुझे मदद करिए अपने मेरी बुद्धि को आपकी ताकत से, शक्ति से क्लियर और क्लीन बनाने के लिए। तो फिर हम क्या हो गए, निर्णय कर सकेंगे। जिस समय जैसी परिस्थिति, जैसा संपर्क संबंध वाले का मूड, जैसे आप किसी से मिलते हैं तो उनका मूड होता है ना अपना अपना, जैसी परिस्थिति होती है उसी समय पर उस प्रमाण चलना, उसी समय पर उस प्रमाण चलना, उसको परख कर निर्णय लेना, ये भी बहुत बड़ी शक्ति है जो सफलता मूर्त बना देती है, है ना। तो कहाँ पे बोलना है, कहाँ पे नहीं बोलना है, कहाँ पे चुप रहना है, कहाँ पर संभल के चलना है, कहाँ पर अपनी बात को रखना है, है ना, कहाँ पर किसका मूड कैसा है उसके हिसाब से क्या बोलना क्या नहीं बोलना, उसके मूड को और उत्तेजित नहीं कर देना, उसको अहंकार में, अभिमान में, रौब में नहीं ले आना। तो ये सारी बातों को समझना बहुत ज़रूरी है। ये सारी बातें जब हम समझते हैं तो हम परमात्मा से जुड़े हुए होते हैं। अगर उन बातों को हम नहीं समझ पाते हैं और हम बिना सोचे समझे कह देते हैं तो उस समय इसका मतलब हमारा परमात्मा से लिंक नहीं है। हम कहीं ना कहीं अभिमान में बोल रहे हैं या ईर्ष्या में, घृणा या नफरत में बोल रहे हैं। तो ये सब कुछ हमें सिखाया जाता है brahmakumaris में। आप भी आकर के इसको सीखिए कि शक्ति कैसे लेनी है और परखने की शक्ति को कैसे बढ़ाना है। omshanti इसके साथ।